ये यूबीआई का अकाउंट ओपनिंग पीडीएफ, इस पीडीएफ को बैंक बंधु सॉफ्टवेयर में इंपोर्ट पीडीएफ कीजिए और account passbook first page print कीजिए। डिटेल्स आ गया, आप डाटा को सेव कर लीजिए और प्रिंट कीजिए। डाटा सेव हो गया और आप जाएंगे प्रिंट प्रीव्यू में, आपका प्रिंट प्रीव्यू आ गया। आप प्रिंट बटन में क्लिक कर दीजिए। बटन में क्लिक करने के पहले मैं प्रिंटर दिखा देता हूँ। ये मेरा Normal Printer है, ब्रदर का प्रिंटर है, लेजर प्रिंटर। देखिए ब्लैंक पासबुक में प्रिंटर में डाल रहा हूँ। आपके पास अगर कोई भी प्रिंटर है, कलर प्रिंटर हो या लेजर प्रिंटर हो, उससे आप प्रिंट कर पाएंगे। देखिए प्रिंटर पासबुक को खींच लिया और आप प्रिंट बटन में आप क्लिक कर दीजिए। तो देखिए आपका प्रिंटर प्रिंट होना स्टार्ट हो जाएगा। ये आप Normal Printer में भी कर सकते हो और पासबुक प्रिंटर में भी प्रिंट कर सकते हो, वो भी हम दिखाएंगे लाइव। देखिए प्रिंटर रन हो गया। देखिए ये लेजर प्रिंटर मेरा, देखिए मैं आपको बिल्कुल क्लियर दिखा रहा हूँ इसका फर्स्ट पेज। ठीक है, अब सेकंड पेज करके दिखाएंगे। सेकंड पेज प्रिंट करने के लिए आपको जाना है सेकंड पेज प्रिंट प्रीव्यू। आप प्रिंट प्रीव्यू में क्लिक करेंगे, आपका सेकंड पेज का डाटा आपका आ जाएगा। अब आप प्रिंट बटन में क्लिक करेंगे। आप सेकंड पेज प्रिंट करने के लिए देखिए मैं प्रिंटर में पासबुक को डाल रहा हूँ। देखिए ब्रदर का प्रिंटर है। देखिए प्रिंटर में पासबुक एंटर हो गया। अब प्रिंट बटन में हम क्लिक कर देंगे। ये liveproof दिखा रहा हूँ, आपके पास कोई भी प्रिंटर है उसमें कर सकते हैं आप, और पासबुक प्रिंटर में भी करके दिखाएंगे। देखिए परफेक्ट आपका प्रिंट आया है। अब आपको दिखाएंगे plq20 से ऑनलाइन मोड में प्रिंट करके। तो क्या करेंगे, आप क्लोज कर देंगे यहाँ से। क्लोज करने के बाद हम आ जाएंगे होम पेज में। ये पे ये सिलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, PLQ printer print click करेंगे। देखिए यहाँ पे दो पेज है, फर्स्ट पेज सेकंड पेज। अब आपको फर्स्ट पेज प्रिंट करके दिखाएंगे। इस पर क्लिक करेंगे और हम इस पर क्लिक कर देंगे। plq20 में ऑनलाइन मोड में देखिए परफेक्ट प्रिंट आया है। और चलिए सेकंड पेज करके हम दिखाते आपको दिखाएंगे सेकंड पेज करके। तो फर्स्ट पेज हो गया, इसके बाद ये सेकंड पेज है। सेकंड पेज के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपसे परमिशन लेगा। अब इसको हम येस करेंगे।
plq20 से सेकंड पेज परफेक्ट आया है। चलिए सॉफ्टवेयर को किस तरह से यूज़ करेंगे पूरा आ, हम दिखाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। हाय, मैं हूँ बैंक बंधु। अभी जो सॉफ्टवेयर लाया है हम, ये डॉट ई एक्स सॉफ्टवेयर है, बिल्कुल आप इंस्टॉल कर पाएंगे। तो जब भी ये सॉफ्टवेयर आप लॉगिन करेंगे, ओपन करेंगे, तो इस तरह का इसका इंटरफेस आएगा। इसमें क्या करना है आपको, देखिए यहाँ पे साइन अप दिया हुआ है, साइन अप पे क्लिक करेंगे। फर्स्ट टाइम आप यूज़ कर रहे हैं तो user name, password, WhatsApp number, CSP name आप डालेंगे और साइन अप करेंगे। तो क्या होगा, आपका एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। जिस यूज़र नेम और पासवर्ड से आप ओपन कर रहे हो ना, उसी यूज़र आईडी पासवर्ड से ये सॉफ्टवेयर लॉगिन होगा। रीसेट पासवर्ड, आप अगर पासवर्ड भूल जाते हो तो क्या करेंगे, अगर आपका WhatsApp Number याद है WhatsApp Number डालेंगे और सर्च करेंगे। जैसे ये नंबर है मेरा, सर्च करेंगे, देखिए नहीं है। जिस WhatsApp Number से आपका सेव होगा, कोई एक क्राइटेरिया आपको याद रहना है, या तो यूज़र आईडी, या तो पासवर्ड, या तो WhatsApp Number याद रहेगा, आप उसको रीसेट कर पाएंगे। जैसे सर्च करेंगे आपका डिटेल्स आ जाएगा, उसमें आप सर्च कर देंगे, मतलब रीसेट कर देंगे। ये हो गया। दूसरा है ब्रांच सेटिंग, ये मेन चीज़ है। बहुत CSP लोग यही चीज़ नहीं करता, जाके बोलता है ब्रांच सेटिंग नहीं हुआ है। तो यहाँ पे ब्रांच सेटिंग में क्लिक करना है। ब्रांच सेटिंग में क्लिक करते ही आपका देखिए एक डिफ़ॉल्ट ब्रांच सेटिंग दिया हुआ है। यहाँ पे जो भी क्राइटेरिया आपको चाहिए उसको फिलअप करना है, जो नहीं चाहिए उसको मिटा देना है। जैसे ब्रांच फ़ोन नंबर नहीं चाहिए मिटा दीजिए दीजिए, कस्टमर केयर नंबर अगर नहीं चाहिए, अगर चाहिए और नंबर ये नहीं चाहिए दूसरा चाहिए, तो जो भी यहाँ पे चाहिए आप इसको मिटा दीजिए। और ये दो चीज़ क्या है, अकाउंट टाइप, आपके ब्रांच में जितना भी अकाउंट टाइप है आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे एक ऐड करके टाइप किए और ऐड कर दीजिए, वो आपका ऐड हो जाएगा। जब अकाउंट फिलअप करेंगे डिटेल्स, वहाँ पे आपका काम आएगा। विलेज कोड, आपको अगर आपका एरिया में पाँच छः विलेज विलेज कोड है, वो विलेज के नेम देके कोड से आप ऐड कर दीजिए, ठीक है। ये कहाँ पे आएगा मैं आपको बताऊंगा जब लॉगिन करेंगे सॉफ्टवेयर को। चलिए इसका काम आप समझ गए, आप लॉगिन करेंगे। ये जो लॉगिन करने के टाइम यूज़र नेम में थोड़ा सा आपका टाइम लग सकता है, जब क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो user user name admin, password admin, हम लॉगिन करेंगे। सॉफ्टवेयर लॉगिन होके इस तरह से आ गया। तो मैंने वीडियो के शुरुआती में देखा है इंपोर्ट पीडीएफ, और आपको जो यूबीआई का पीडीएफ किस तरह से बनाना है आप WhatsApp करेंगे, हमको पूरा प्रोसेस बता देंगे। जब फाइल देंगे तब पूरा प्रोसेस आपको बता दिया जाएगा किस तरह से पीडीएफ को बनाना है। यूबीआई का पीडीएफ बनता नहीं है, लेकिन आपका बनाने का प्रोसेस हम बता देंगे किस तरह से हम यूबीआई का पीडीएफ बनाएंगे। तो ये तो आप देख लिए। देखिए अभी डाटा सेव, रीलोड और इंपोर्ट यही चीज़ दिख रहा है, बाकी कुछ नहीं दिख रहा है। जैसे ही हम यहाँ पे एक में क्लिक करेंगे, देखिए बहुत सारे बटन हाईलाइट हो गया। जैसा अगर इसको हमें डिलीट करना है इस डेटा को, हम क्या करेंगे, सीधा डिलीट मार देंगे। एक चीज़ जैसे हमें डिलीट मारना है, हम सीधा डिलीट मारेंगे, देखिए ये डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से आप डिलीट कर सकते हैं। जैसा अगर कोई अपडेट करना है, जैसे मुझे यहाँ पे कुछ अपडेट करना है, देखिए मुझे डाल दिया, देखिए ये जो फिलअप नहीं था ये अपडेट हो गया। आप फोटो अपलोड कर सकते हैं, सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। और एक चीज़ प्रिंट प्रीव्यू में हम दिखाएंगे, प्रिंट प्रीव्यू में जाएंगे, यहाँ पे मेन चीज़ इस जगह पे आपको देखना है। और ये जो प्रिंट प्रीव्यू आपका आएगा ये Normal Printer से आपका होगा, आपके पास कोई भी Normal Printer है उससे प्रिंट होगा। जैसे आप यहाँ पे देखिए इसका जो फॉन्ट है इसका नेम डाला हुआ है, फॉन्ट का साइज, और ये जो मार्जिन है ये टॉप से, मतलब ये साइज से ये यहाँ तक का ये मार्जिन आपको दिखा रहा है इतना है, और लेफ्ट साइड ये जो मार्जिन है ये दिखा रहा है इतना है। और ये बैकग्राउंड इमेज आपको बाद में समझा देंगे, अगर किसी का प्रॉब्लम आता है तो आप इसके बारे में हम आपको बता देंगे, क्योंकि ये सबका प्रॉब्लम नहीं आता, किसी किसी का आता है, इसके बारे में आपको बता दिया जाएगा। तो देखिए ये प्रॉब्लम क्या आता है, जैसे आपका इस तरह से आता है, लोगों के ऊपर आपको अगर ये आ जाता है, लिखा हुआ आ जाता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से ये जो टॉप मार्जिन को आपको बढ़ाना है। जैसे 0.9 है, आप 0.2, 0.3 करके, जैसे जैसे मैंने एक चीज़ दिखा रहा हूँ, मैं आपको मैं दिखा रहा हूँ एक चीज़, ये बैकग्राउंड देखिए, एक तो विदाउट बैकग्राउंड है और एक विथ बैकग्राउंड है। विथ बैकग्राउंड में जाके दिखाता हूँ तब आपको समझ में आ जाएगा। देखिए अभी क्या जैसे परफेक्ट आपका आ रहा है, अगर मैं यहाँ पे बैकग्राउंड का मार्जिन अगर कम कर देता हूँ, देखिए मार्जिन कम किया, अभी कोई भी इफेक्ट नहीं आया। आपको करना क्या है, ये चेंज करने के बाद आपको विथ आउट बैकग्राउंड में जाना होगा। जैसे क्लिक करेंगे देखिए इसका इफेक्ट आ गया, देखिए आप ऊपर आ गया, देखिए इसके ऊपर लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। इसको अगर और कम कर देंगे उसके बाद हम यहाँ पे जाएंगे, देखिए ये और ऊपर हो गया। तो अगर जैसे आपका इस जगह पे ही सही आ रहा है तो आप क्या करेंगे, इस मार्जिन को फॉन्ट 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 साइज और ये टॉप लेफ्ट को सही करके आप क्या करेंगे, एक बार सेव बटन में क्लिक कर देंगे। ये सेव वाला बटन है, सेव जैसे आप क्लिक करेंगे ये फिक्स हो जाएगा, ठीक है। मैं जस्ट आपको दिखा रहा हूँ, जैसे मैं इसी में सेव कर देता हूँ, देखिए सेव हो गया। मैं आप कट करूँगा, कट करने के बाद फिर जाएंगे दोबारा, दोबारा जाने के बाद अब क्या होगा, देखिए फिक्स हो गया ये। देखिए पहले 0.9 आ रहा था, 0.9 आ रहा था, अभी देखिए 0.1, 0.1 आ रहा है, ठीक है। तो ये आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर सकते हैं, उसके बाद आप प्रिंट कर सकते हैं। सेम चीज़ इसमें भी है, देखिए ये ऊपर आ गया, मार्जिन को कम किया इसके वजह से ये ऊपर आ गया। अगर आपको सेम करना है क्या करेंगे, 0.9 करेंगे, आप दोबारा दीजिए, क्योंकि 0.9 में इसको फिक्स किया गया, देखिए 0.9 देते ही फिक्स आपका आ गया। तो हम इसी में सेव कर देते हैं, सेटिंग मेरा इसी में चाहिए मुझे, सेव मेरा चेंज हो गया। इसमें आप आईडी कार्ड भी पिन कर पाएंगे, इसमें आप आईडी कार्ड भी पिन कर पाएंगे।
तो यही है इसका मेन चीज़। अगर इसमें कुछ भी प्रॉब्लम आता है आप व्हाट्सअप कीजिए, आपका प्रॉब्लम को सॉल्यूशन किया जाएगा।